Welcome to ABC Campus. आज हम CAF 1 Financial Accounting and Reporting 1 के सब्जेक्ट से रिलेटेड Exam Question Paper का पैटर्न डिस्कस कर रहे हैं। तो जो क्वेश्चन पेपर हमारे सामने आता है मॉडल पेपर की बेस पर और जो उसके बाद अटेम्प्ट्स दो हो चुकी हैं उसकी बेस पर, ये दो सेक्शंस में डिवाइडेड होता है, section A and section B. Section A के अंदर सिक्स क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें से first five questions short typical questions होते हैं सिक्स टू टेन मार्क्स के, अमूमन ये फोर्टी मार्क्स को कवर करते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है ये सेवन टू टेन MCQs होते हैं, वन मार्क और टू मार्क्स, ज़्यादातर क्वेश्चन वन मार्क वाले होते हैं और ये MCQs जो हैं ये अमूमन टेन मार्क्स को कवर करते हैं। इस तरह से सेक्शन ए के फिफ्टी मार्क्स कंप्लीट होते हैं। सेक्शन बी में तीन क्वेश्चन होते हैं, क्वेश्चन सेवन एट नाइन, ये लॉन्ग क्वेश्चन हम इन्हें कह सकते हैं, ये fifteen to twenty marks each के क्वेश्चन होते हैं और फिफ्टी मार्क्स को कवर करते हैं। इस तरह से टोटल हंड्रेड मार्क्स बन जाते हैं। अब कोई भी जो टॉपिक है, चाहे वो टेस्टिंग लेवल वन का टॉपिक हो या टेस्टिंग लेवल टू का टॉपिक हो, वो किसी भी सेक्शन में टेस्ट हो सकता है। सेक्शन ए में भी आ सकता है, बी में भी आ सकता है। For example statement of cash flow जो है उस पर शॉर्ट क्वेश्चन भी बन सकता है सिक्स टू टेन मार्क्स का, और उस पर फिफ्टीन टू ट्वेंटी मार्क्स का लॉन्ग क्वेश्चन भी बन सकता है। इसी तरह से जो IAS सिक्सटीन है, प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट, उस पर शॉर्ट क्वेश्चन भी बन सकता है, लॉन्ग क्वेश्चन भी बन सकता है। और इवन जो टेस्टिंग लेवल वन के टॉपिक्स हैं उनको कंबाइन किया जा सकता है, टेस्टिंग लेवल टू के टॉपिक्स को कंबाइन किया जा सकता है, या वन और टू को भी आपस में कंबाइन किया जा सकता है एक सिंगल लॉन्ग या शॉर्ट क्वेश्चन में। फॉर एग्जांपल पास्ट में ऐसा हो चुका है कि दो हमारे टॉपिक हैं जो टेस्टिंग लेवल वन के हैं, I S twenty, I S twenty three, इन दोनों टॉपिक्स का टेस्टिंग लेवल वन है, यानी ये एट मार्क्स ईच के आते हैं। लेकिन ऐसा हो चुका है कि ये सेक्शन बी में एग्जामिन किए जाएं जहां पर सिक्सटीन मार्क्स का इनका एक क्वेश्चन पास्ट एग्जाम में भी आ चुका है। तो इस तरह के क्वेश्चन इस पर सेट किए जा सकते हैं। या अभी आटम 2022 के अंदर की अटेम्प्ट में ये हुआ कि दो लेवल टू के टॉपिक्स हैं, ये दोनों लेवल टू के टॉपिक्स हैं और इनको कंबाइन करके एक मोर देन फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया। तो ये किसी भी एंगल से चीज़ें आ सकती हैं, आपने सिलेक्टिव स्टडी नहीं करनी। कोई भी टॉपिक जो है वो सेक्शन ए में भी पूछा जा सकता है, MCQs में भी पूछा जा सकता है, सेक्शन बी के लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर भी कंबाइन किया जा सकता है। बड़ा टॉपिक है तो अलग से क्वेश्चन आ सकता है, और इवन लेवल वन का टॉपिक भी है तो वो कंबाइन किसी और टॉपिक के साथ करके भी पूछा जा सकता है। तो आपने सिलेक्टिव स्टडी नहीं करनी। अलबत्ता इस पैटर्न से आपको जहन में रखना है कि पेपर का स्ट्रक्चर क्या होता है, ताकि आप पहले से प्लान करके जाएं कि आप पेपर में कौन से टाइप के क्वेश्चंस पहले सॉल्व करेंगे। ज़्यादातर स्टूडेंट्स के लिए जो सूटेबल होता है वो ये होता है कि वो पहले शॉर्ट क्वेश्चंस करें और यानी सेक्शन ए को पहले कवर करें और फिर सेक्शन बी की तरफ जाएं। लेकिन आप चाहें तो इसमें कोई भी ऑर्डर फॉलो कर सकते हैं। That's all for today, have a good day.